अर बात कर लेते हैं मनिपूर की जिसको लेकर देश की संसत में लगातार हंगावा हो रहा है विपक्ष ने आज काले कपड़े पहन कर प्रदर्शन किया मनिपूर हिंसा पर राजनीती यानी सियासत हो रही है लेकिर उससे अलग सवाल है कि वहाँ हालाग क्या है इस सवाल का जवाब टीवी नाइन भारत वर्श दे रहा है आपको बता दे आपको हमारे समवादाता जितेंद्र शर्मा चुराचांदपूर से लेकर हिंसा से सबसे ज़्यादा प्रभावित बिश्टूपूरा इलाके का दोरा कर रहा है मंगलवार को हमने आपको दिखाया था कि कैसे चुराचांदपूर में ज़्यादा तर हिवावने अपने हाथों में हथियार उठा लिये हैं आज हम आपको बिश्टूपूरा इलाके में हथियारों की निगरानी में हो रही खेती की हैरान करने वाले तस्वीरे दिखाने वाले हैं तस्वीरे भी आपके सामने हैं मनिपूर की राज़धाने इंफाल से करीब 45 किलोमीटर दूर बिश्टूपूरा जिला है यहां कभी भी मैतेई और कुकी दोनों गुटों के बीच आमने सामने की फारिंग शुरू हो जाती है यहां के लोग हर पल खौफ के साय में जीने को मजबूर है ऐसे हालात में हां मैतेई सबुदाय के कसान किस तरह आप देखेतों में काम कर रहे हैं इसकी ग्राउंड रिपोर्ट आपको ज़रूर देख दीजा है दो तरफ से पहाड़ियों से घिरा मड़ीपूर का विश्नुपुरा जिला यहां की ज्यादतर आबादी मैतेई समुदाय से है जो खेती करती है तीन मई को हिंसा के बाद से यहां के किसानों के लिए खेती करना जान को जोखिम में डालने जैसा बन चुका है पहाड़ियों पर विरोधी कूकी समुदाय का कब्सा है जिन्होंने छिपकर उपर बंकर बना लिये हैं वो कभी भी खेतों में काम कर रहे किसानों के तरफ अपनी बंदूकों का मुख खोल देते हैं और आमने सामने फारिंग शुरू हो जाती है हमारे समवादाता जीतेंदर शर्मा ने यहां पहुंचने के बाद खेतों के बीच जो मनजर देखा वो काफी हैरान करने वाला था यहां संगीनों के साय में मरी पर पलिस और इंडियन रिजर्व बटालियन के सिक्यूरिटी के बीच किसान खेती कर रहे है ठीक मेरे ताबाएं तरफ आप देख सकते हैं यहां पर बकायदा पलिस ने अपना एक बंकर बनाये वाया है बड़ी संग्या है पलिस बलते नात है और चारों तरफ आपको यहां धान के खेत दिखाई देंगे जहां पर यह जो किसान है बिश्नू पुरा इलाके के वो यहां पर अपने खेतों के अंदर खेती करने आते हैं लेकिन ये जो खेती है इंधान के खेत में वो दरसल पुलिस के साहे में हो रही है यानि कि पुलिस सुरक्षा के साहे में की जा रही है ठीक सामने देखिए किसान इस वक्त वो खेती कर रहा है और ठीक सामने देखिए किस तरीके से जो मणीपुर पुलिस और इसके अलावा आ IRB ने पोस्ट बना कर सुरक्षा और निग्रानी शुरू की. पिछले दो महिनों से खेतों में पुलिस पहरा दे रही है, अलग-अलग शिफ्ट्स में 24 घंटे यहां सिक्यूरिटी होती है, सुरक्षा में किसान मजदूर खेती करने आते हैं और लौट जाते हैं, विश्नुपुरा की ज्यादातर उन इलाकों में ऐसे ही हालात हैं जहां पहाडों से घिरे हैं और पहाडों पर विरोधी गुट का कंच्रोल है। तमाम तरीके के जो वैपन्स हैं यहां पर इन्होंने अपनी सुरक्षा के लिए अपनी जमीन को बचाने के लिए आपर रखे हुए हैं, आप यह देखे किस तरीके से सिंगल बैरल यहां पर रखी हुई है, इसके अलावा यह देखे अपनी जमीन को बचाने के लिए किस त और जाता है कि आखिरकार ये फायरिंग हो किधर के तरफ से रही है और उसके बाद उस फाइरिंग का ये लोग जवाबी कारवाई उसको रिटैateurs ये लोग करते हैं और तर तश्वीरे आप देखे किस तरी के से ऐ जो बंकर है दरसल यह जो इस्थानिय लोग उन्होंने अपने बंकर यहां पर बनाए वे और बंकर के अंदर देखे किस तरीके से यहां पर बकाइदा तौर्च यहां पर आपको दिखाई देगी यहां पर आपको लाइव काटेजी दिखाई देंगे यहां पर सिंगल बैरल जो बंदू के हैं वो यहां पर दिखाई दे और ये देखिए किस तरीके से वेपन्स यहां पर इन्होंने लिए वे